हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 lesson 2 उपनिवेश विरोधी राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन एशिया और अफ्रीका के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये लेसन इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर में मेनली हमें ये कॉन्सेप्ट पढ़ना है कि जो उपनिवेश था उसके विरोध में किस प्रकार से राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन चलाए जा रहे थे, ठीक है, उसका स्वरूप कैसा था, ठीक है, क्या क्या चीज़ें, गतिविधियां, कौन कौन सी गतिविधियां हो रही थी, ये चीज़ें जाननी है। जिसके अंदर मैं कुछ मेन टॉपिक की मैं बात करूं तो पहला मेन टॉपिक आता है हिंसा और अहिंसा। आपको पता होगा कि कई सारे जगहों पे जो स्वतंत्रता आंदोलन चल रहे थे, किसी का स्वरूप हिंसा वाला था जहां पे लड़ाई झगड़ा होता था, किसी का स्वरूप अहिंसा था, गांधी जी अहिंसा के समर्थक थे, ठीक है। तो इस तरह से इसका कॉन्सेप्ट किस तरह से रहा राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन का, ये हम जानेंगे। पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक हिंसा और अहिंसा बन जाता है। दूसरा यहाँ पर बनता है राष्ट्रवाद की बौद्धिक और सामाजिक उत्पत्ति का, ठीक है, कि किस तरह से बौद्धिक, मेंटली और सोशली, मतलब जो समाज के अंदर में चीजें हैं कि उस तरह से किस तरह से उत्पत्ति हुई उसकी, समाज को देखकर और बौद्धिक विचारधारा को लेकर किस तरह से उत्पत्ति हुई राष्ट्रवाद की, उसको लेकर यहाँ पर हम बात करेंगे। चौथा क्वेश्चन, यहाँ पे तीसरा जो क्वेश्चन बनता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो तीसरा है बुक के अंदर में आपका, राष्ट्रीय आंदोलन का आर्थिक संदर्भ, ठीक है भाई, इकोनॉमिकली किस तरह से इंपैक्ट कर रहा था राष्ट्रीय आंदोलन, उसको लेकर यहाँ पे तीन क्वेश्चन बनते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको चीजें समझ में आए। अगर कहीं पे भी कोई डाउट रहता है कमेंट करके पूछ सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है, या फिर डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक दिया हुआ है, Facebook, Instagram, Twitter, कहीं पे भी जाइए, वहां पे जाके डायरेक्टली फॉलो करके मुझसे पूछ सकते हैं क्वेश्चन, मैं आपका आंसर वहां पे दे दूंगा, ठीक है। दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है अपना नोटबुक बुक लेकर बैठे, क्योंकि जो वीडियो होगा ऑलमोस्ट लेक्चर बेस होने वाला है, तो आपको थोड़ा सा दिक्कत होगा अगर आप नहीं लेकर बैठते हो, आप फटाफट लिख भी सकते हो, ठीक है। तो आराम से कीजिए, वीडियो को देखिए, पूरा देखिए, लास्ट तक देखिए, जिससे आपको समझ में आए। कहीं पे डाउट हो कमेंट कीजिए। चलिए हम बात करते हैं अब उपनिवेश मतलब होता क्या है। उपनिवेश वर्ड को अगर हम दो पार्ट में बांट दें तो पहला आता है वर्ड उप। उप मतलब होता है ऊपर, निवेश मतलब होता है अधिकार करना, ठीक है, इन्वेस्ट करना, निवेश। तो उपनिवेश मतलब होता है किसी के ऊपर अपना अधिकार जमाना, ठीक है। ब्रिटेन आया भारत में, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटेन आया हमारे भारत के अंदर में, और इंडिया में आने के बाद, भारत में आने के बाद उसने क्या किया, हमारे ऊपर अपना अधिकार जमा लिया, ठीक है। उसने हमें क्या बना लिया, अपना उपनिवेश बना लिया, उपनिवेश, ठीक है। वो वो बना उपनिवेशक और हम बने उपनिवेश, ठीक है। उसने हमारे ऊपर अपना अधिकार जमाया और हमें अपने हिसाब से रेगुलेट किया। रेगुलेट करने का मतलब क्या, कि जो भी रूल रेगुलेशन बनाना था कि आप ये कर सकते हो, ये नहीं कर सकते, ये जो भी हमारा सामान था, जो भी हमारे गुड्स थे, जो भी चीज़ें थी, रिसोर्स था, सबका उसने अपनी मर्जी से यूज़ किया और उसका दोहन किया। दोहन कहने का मतलब क्या, वो ब्रिटेन ले गया, जैसे मर्जी यूज़ किया, तोड़ा फोड़ा, उससे हमें कोई लेना देना नहीं था, ठीक है। मतलब हम अपने घर में ही एक खिलौने के भांति रह गए थे, ठीक है, समझ में आता है। चलिए सबसे पहले हम अपना एक एक करके क्वेश्चंस के ओर बढ़ते हैं। और ये जो चैप्टर है दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मज़ेदार है और पूरी बुक में बहुत अच्छी चीज़ें दे रखी हैं। आप जब पढ़ोगे ना तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। रीज़न क्या है, क्योंकि ज़्यादातर टॉपिक्स आप पहले से ही जानते होगे, थोड़ा बहुत आपने पढ़ रखा होगा, तो वो ईजी रहेगा आपके लिए, ठीक है। चलिए हम सबसे पहले क्वेश्चंस की बात करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे आता है दोस्तों, कुछ राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन अहिंसक संघर्ष के मार्ग पर रहे, जबकि कुछ अन्य आंदोलन उपनिवेशिक शासकों के विरुद्ध हिंसक मार्ग अपना लिया गया। क्यों भाई, इसका रीजन क्या है? मतलब हिंसा और अहिंसा, मतलब कुछ जो आंदोलन चल रहे थे अलग अलग देशों के अंदर में, ठीक है, वहां पे अहिंसा रहा और कुछ देशों में हिंसा का मार्ग अपनाया गया। भारत के अंदर में भी जो आंदोलन का अगर आप पूरा स्वरूप पढ़ोगे तो उसके अंदर में आपको 90% जो आंदोलन था अहिंसक दिखेगा, 90%, ठीक है, 90% अहिंसक दिखेगा। गांधी जी के नेतृत्व में अहिंसक आंदोलन चला, पर जो 10% था उसमें कहीं ना कहीं हिंसक था, ठीक है। भारत के अंदर में टोटल दो दल में बट गया था, जो पूरा स्वतंत्रताकारी जो थे वो दो दल में बट गए थे, एक गरम दल था और दूसरा नरम दल था। नरम दल कौन कहलाए? जो गांधी जी के समर्थक थे, जो गांधी जी के विचारधाराओं पे चलते थे। ऐसा नहीं था कि गरम दल वाले गांधी जी को नहीं मानते थे, वो भी मानते थे, पर इनका ये मानना था कि भैया हम सिर्फ बैठकर आंदोलन करके हम अपना स्वतंत्रता नहीं जीत सकते, उसके लिए हमें आगे निकलना पड़ेगा, हथियारों से लड़ना पड़ेगा, अंग्रेजों को चुनौती देनी पड़ेगी। तो ये और इम्पैक्ट दोनों का पड़ा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ गरम दल नरम दल वालों ने जीत, नरम दल वालों ने जितवा दिया, ऐसा नहीं, पर इम्पैक्ट दोनों का पड़ा। बट स्वरूप हमारा ज़्यादातर जो देखने के लिए मिला, जो मतलब चेहरा था, वो नरम दल का रहा, क्योंकि गांधी जी के नेतृत्व में जब कोई भी आंदोलन होता था तो उसका इम्पैक्ट बहुत ही बुरी तरह से पड़ता था ब्रिटेन के ऊपर में, ठीक है, समझ में आता है। अब देखो यहाँ पे हिंसक और अहिंसक आंदोलन हुए क्यों, उसको समझने के लिए सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि किस कंट्री पे किसका राज था, ठीक है। देखो जो राज करने वाला था ना, उपनिवेशक था, जैसे भारत के ऊपर में ब्रिटेन उपनिवेशक था। ब्रिटेन ने देखा कि भारत के अंदर में राष्ट्रवाद को लेकर, राष्ट्रवाद की भावना जब जहां पे आ जाती है ना, वहां पे किसी भी चीज को कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। अगर आपके अंदर में कंट्री को लेकर भावना आ गई राष्ट्रवाद की, तो आपके अंदर में कट्टरता आ जाएगी, ठीक है, ये कहा जाता है। और हर व्यक्ति के अंदर में अपनी कंट्री को लेकर राष्ट्रवाद होना चाहिए, आज के समय में बहुत जरूरी है, ठीक है। देखो अब ब्रिटेन ने क्या किया, भारत के अंदर में जब देखा 1800 के करीब में ही देखा उसने कि भाई भारत के अंदर में 1830-35 के करीब में कि भारत के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना जागृत हो रही है, लोग जाग रहे हैं, और उसका इम्पैक्ट क्या रहा, 1830-35 के करीब में से धीरे धीरे शुरुआत हुआ और उसका इम्पैक्ट क्या देखने के लिए मिला, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह।
ठीक है, ये विद्रोह मिला तो अंग्रेज भाई उससे सतर्क हुए कि इस तरह से विद्रोह अगर कर रहे हैं और इतना बड़ा विद्रोह था, अगर थोड़ा बहुत गलती नहीं होती तो अठारह सौ सत्तावन में ही हमें विजय मिलता, ठीक है, ये कंफर्म था। पर भाई हमें नहीं मिला, हमारा किस्मत खराब, नहीं मिला। तो अंग्रेजों ने जब देखा कि इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, एक बार हुई हैं, बार बार हो सकती हैं, तो उन्होंने क्या किया, इसके लिए कुछ जुगाड़ अपनाया। और जुगाड़ अपनाने का रीज़न क्या रहा, उन्होंने राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना कर दिया। जो कांग्रेस पार्टी है ना, कांग्रेस पार्टी, इसकी स्थापना कर दी। और अंग्रेजों ने कहा कि जो भी व्यक्ति इसके मेंबर बनना चाहे बन सकते हैं, ठीक है। ये जो ग्रुप है आप खुद रेगुलेट कीजिए, ठीक है, आपके लिए बनाया गया संस्था है ग्रुप, आप इसको रेगुलेट कीजिए और जो भी आपका मुद्दा हो ना आप मुझे आके बताइए इस पार्टी के थ्रू। अब ऐसे क्या था बिना इस पार्टी के कि किसी बंदे के मन में कोई बात थी, वो बंदा हथियार लिया, पहुंच गया, मार दिया दो अंग्रेजों को, भैया ये प्रॉब्लम थी मेरी। किसी मन के अंदर में था, उसने आंदोलन कर दिया, इधर ये मन, ये मेरी प्रॉब्लम थी, ठीक है। तो क्या होता था कि अंग्रेज किस किस की बात सुने, मतलब इतना बड़ा भारत है, इतना बड़ा कंट्री है, किस किस की बात सुने, दस लोग जा रहे हैं। तो अंग्रेज ने बोला एक ग्रुप में बनाता हूँ, अगर किसी को भी कोई डाउट हो ना, सबसे पहले उस ग्रुप में आओ, वहां पे उस ग्रुप को कन्विंस करो कि भैया ये मेरा डाउट है, और वो ग्रुप आपके बात को मेरे तक पहुंचाएगा, जिससे क्या होगा, जो हिंसक आंदोलन है वो धीरे धीरे कम हो जाएगा। और यही हुआ भी, फ्रांस में भी कुछ इसी तरह से चीजें कही गई, ठीक है। पर चीन के अंदर में ये देखा गया कि वहां पे जो उदारवादी जो लोग थे, उदारवादी राजनीति की कमी थी, तो वहां पे माओ के नेतृत्व में जो आंदोलन हुए वो हिंसक रूप ले लिया, ठीक है। वहां पे किसानों के नेतृत्व में ये सारी चीजें जो थी वो हिंसक नेतृत्व लिया और आगे बढ़ा, ठीक है। वियतनाम, म्यांमार, ठीक है, इन सब में भी कहीं ना कहीं जो बाहरी हस्तक्षेप था उसके कारण से हिंसक आंदोलन का रूप लेता चला गया, ठीक है। यहाँ पे मैं नॉर्मली बात करूँ तो ब्रिटेन ने क्या किया, संवैधानिक मार्ग व्यक्त किया। संवैधानिक मार्ग मतलब कांग्रेस का नेतृत्व किया, इस तरह से अलग अलग जगह पर उन्होंने इस तरह से चीजें करी जिससे उन्हें स्वतंत्रता में आसानी मिली, ठीक है, और अंग्रेजों को भी नुकसान कम हुआ। फ्रांस मतलब फ्रांस अपने अनेक जो थे उपनिवेश थे उस ब्रिटेन जैसा तंत्र स्थापित नहीं कर पाया, जिसके कारण से उसके खिलाफ कई जगह पे उदार राजनीतिक संवैधानिक नेतृत्व के अंदर में हिंसक प्रदर्शन हुए, जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल अगर देखोगे तो हो ची मिन्ह आंदोलन देखा जाता है फ्रांस के खिलाफ में, क्योंकि फ्रांस क्या कर पाया, ब्रिटेन की तरह ना इस तरह का कुछ स्वरूप, संवैधानिक स्वरूप स्थापित ही नहीं कर पाया, ठीक है। ये चीज यहाँ पे हम देखते हैं। हिंसक आंदोलन की बात करें तो राष्ट्रीय आंदोलन औपनिवेशिक विरोध, जो औपनिवेशिक स्तर पर जो विरोध हो रहा था, उपनिवेशों का विरोध हो रहा था, वो हिंसक आंदोलन का रूप लिया, ठीक है, जिसके अंदर में चीन के जो कम्युनिस्ट पार्टी थी, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी की हार से माओ ने 1930 के दशक में अपना गांव को आधार बनाया और मतलब उसको जो मेन जो लोग थे ना, किसान जो लोग थे, उनको स्वरूप बनाकर माओ ने क्या किया, शक्तिशाली सशस्त्र किसान संघर्ष का उदय किया और वो हिंसक आंदोलन का स्वरूप लिया, ठीक है। इसका सबसे बड़ा एक कारण देखा जाता है कि चीन के अंदर में जो राजनीतिक पूरी व्यवस्था विद्यमान थी वो एक तरफा थी, कम्युनिस्ट को लेकर एक विचारधारा की थी, ठीक है। अभी चीन के बारे में जब चीज़ें पढ़ोगे ना आगे तो बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें पता चलेंगी आपको कि ऐसा हमारी कंट्री में भी होना चाहिए था, ठीक है, कई सारी चीज़ें, ठीक है। समझ में आता है पहला क्वेश्चन हिंसक और अहिंसक क्या था, इसमें जो भी टॉपिक्स मैंने बोला वो आपको समझ में आया, ठीक है। अगर नहीं आया है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा दोस्तों। कई सारे बच्चों का कमेंट था पीछे वीडियो में कि सर आप रेगुलर वीडियो नहीं डाल पा रहे। रीज़न इसका ये है कि जो जिस सिस्टम पे मैं बनाता हूँ वीडियो वो कुछ टाइम से वर्क नहीं कर रहा था, और ये भी जो वीडियो बना रहा हूँ बहुत दिमाग लगाने के बाद ही बन रहा है वीडियो, ठीक है। आई होप सो आप तक वीडियो पहुँचे, सही वीडियो पहुँचे, ठीक है। पहला रीज़न ये है वीडियो ना बना पाने का रेगुलर। दूसरा रीज़न ये है दोस्तों कि अगर एक वीडियो बनाने में ऑलमोस्ट दो दिन का टाइम लग जाता है, क्योंकि उसको प्रिपेयर करो, पहले पूरा हमने रफली पढ़ा, फिर उसको नोट्स जो भी हमें बोलना है वो हमने तैयार किया, फिर आप तक वीडियो बनाना, ठीक है। वीडियो बनाने में एक बार में बनता नहीं है, वन गो में बनाना पड़ता है मुझे, ठीक है, क्योंकि मुझे वही पसंद है। और कई बार वन गो के चक्कर में तीन तीन चार चार घंटे लग जाते हैं, तो वो बेकार लगता है, तो उसके कारण से टाइम लगता है। तीसरी चीज़ ये होता है कि जितना मेहनत मैं कर रहा हूँ उसके हिसाब से अगर वो रिस्पॉन्स भी दिखे वीडियो के ऊपर में, ठीक है, व्यूज़ आ रहे हैं, सब्सक्राइब बढ़ रहे हैं, तो फिर वो मोटिवेशन मिलता है कि हाँ चलो कुछ तो आ रहा है उधर से, ठीक है, दोनों तरफ से चल रही है चीज़ें, तो वो अच्छा लग रहा होता है, मोटिवेशन मिलता है और पूरी टीम को मिलता है, फिर वो और वर्क करते हैं, फिर वो करते हैं। आगे जब लग रहा था यार कुछ आ नहीं रहा, फिर क्या वेस्ट करना टाइम, ये फिर बेकार कर देता है, ठीक है। तो दोस्तों जो भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं वीडियो को, अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें, जिससे हमें मोटिवेशन और हम आपके चैप्टर जो है आपका syllabus है उसको पूरा करवा सकें, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं, एशिया और अफ्रीका के राष्ट्रों के बौद्धिक और सामाजिक स्तर पर उद्भव की विवेचना कीजिए। देखिए राष्ट्रवाद को लेकर किस तरह से बौद्धिक और सामाजिक उद्भव हुआ उसकी बात हम करते हैं। तो नॉर्मली यहाँ पे एक एक पॉइंट में बताता हूँ, ठीक है, आप उसको रफ करते हैं और एक एक पॉइंट बताता हूँ, आप उसको नोट डाउन करते जाइएगा, मजा आएगा, ठीक है। और बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मैंने इसको बुक को ना तीन बार पढ़ लिया इस चैप्टर को, ठीक है, तीन बार पढ़ा, मजा आया। और हर बार जब पढ़ता था ना मुझे लगता था यार ये वाला चीज़ तो याद ही नहीं था मुझे, ठीक है, ये चीज़ बहुत अच्छी चीज़ थी। देखो पहली चीज़ क्या था, किस तरह से बौद्धिक और सामाजिक स्तर का उद्भव हुआ। तो पहला ये आता है कि जो भी मतलब राष्ट्रवाद का उद्भव में अल्पसंख्यक मिशनरी थे, ठीक है, मिशनरी जो ईसाई धर्म वाले मिशनरी थे, ठीक है, उनका पर्यटक जो घूमने उमने आते थे, पर्यटक हो गए, व्यापारी हो गए, ठीक है, यूरोपीय जो इन सब के संपर्क में आने से, जो मतलब जैसे मान लो भारत के अंदर में मिशनरी घूमने आए, पर्यटक घूमने आए, व्यापारी घूमने के लिए आए, ठीक है, भारत के अंदर में व्यापार करने के लिए आए, जब हम अंग्रेजों के गुलाम थे, तो उनके संपर्क में आने से भारतीयों का क्या हुआ, दिमाग बढ़ा, बौद्धिक विचारधारा बढ़ा, सामाजिक स्तर बढ़ा, और उसका इम्पैक्ट राष्ट्रवाद में देखने के लिए मिला। क्योंकि जब तक आपके पास दिमाग ही नहीं होगा कि आपको करना क्या है तो आप करोगे क्या, ठीक है। आपको आइडिया कॉन्सेप्ट तो होना चाहिए ना कि आपको करना क्या है, कहीं से तो आना चाहिए ना, हमें कहीं से पता ही नहीं, हमने पढ़ी लिखी नहीं है, तो ये चीज़ें यहाँ पे होती हैं। दूसरा अगर आप पॉइंट देखोगे यहाँ पे दोस्तों, तो दूसरा यहाँ पे पॉइंट दिखता है यूरोपीय के साथ में गहरा संपर्क, ठीक है। जो भी यूरोपीय लोग थे वो भारत या फिर अलग अलग जगह पे, मैं भारत की यहाँ पे बात नहीं कर रहा, जो भी उपनिवेश था उस समय पश्चिमी ए, मतलब एशिया और अफ्रीका के जो भी उपनिवेश थे, ठीक है, वहां पे क्या हुआ, यूरोपीय का गहरा संपर्क बनता चला गया और उस गहरे संपर्क के कारण से राष्ट्रवाद का उदय देखने के लिए मिलता है, बौद्धिक और सामाजिक उद्भव, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे हम बात करिए कि यूरोपीय उदारवाद और संस्कृति के पश्चिमी विचारों से प्रेरित होकर एक दूसरे समुदाय का निर्माण, ठीक है। अब देखो नॉर्मली पहले भारत या फिर अलग अलग जगहों पे एक नॉर्मल सिंपल जो हमारा पहले का कल्चर है, ठीक है, पुराना कल्चर है, उसके हिसाब से लोग चलते थे। पर जब उन्होंने देखा यूरोपीय लोगों को कि इस तरह से पहन रहे, इस तरह से रह रहे, उनकी संस्कृति को अडॉप्ट करना, पश्चिमी विचारधाराओं को अडॉप्ट करना शुरू कर दिया, ठीक है, तो एक नए समुदाय का उद्भव यहाँ पे दिखा जाता है, नए समुदाय का, ठीक है, नए समुदाय, ठीक है। चौथा अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन, भारत के अंदर में और कई जगहों पे सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन चलाए गए, ठीक है। और ये सुधार आंदोलन जो थे इसका इंपैक्ट भी हमें देखने के लिए मिल जाता है राष्ट्रवाद के विचारधाराओं पे। और किस तरह के सामाजिक और धार्मिक आंदोलन थे, तो जैसे ब्रह्म समाज के द्वारा चलाया गया सुधार आंदोलन, आर्य समाज के द्वारा चलाया गया सुधार आंदोलन और राजा राम मोहन राय के जो कार्य थे उन सब ने इसका इंपैक्ट भी डाला समाज सुधार, राष्ट्रवाद की बौद्धिक और सामाजिक उद्भव के ऊपर में, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं तो यहाँ पे पांचवा पॉइंट कहता है कि भारतीयों ने शिक्षा प्राप्त करी, जो शिक्षा में दिया जाने लगा। अंग्रेजों ने क्या किया भाई, ठीक है, बड़े स्तर पर शिक्षाओं का निर्माण किया, ठीक है, अंग्रेज ने बुरा भी किया और अच्छा भी किया, शिक्षाओं के लिए हमें रास्ता प्रशस्त किया, ठीक है। और हमारे भारत में पहले से भी बहुत सारे शिक्षक विश्वविद्यालय थे, ठीक है, तो वो उसके कारण से जब शिक्षा के लिए महत्व बढ़ा लोगों के अंदर में, ठीक है, तो वहां से भी राष्ट्रवाद की भावना का उद्भव होना शुरू हुआ। साथ साथ में अंग्रेजों ने क्या किया, कांग्रेस की स्थापना करी। कांग्रेस की स्थापना के बाद में जो राष्ट्रवाद की भावना थी वो भी बढ़ी, ठीक है, कि हमें कुछ भी बात करना है वो उसमें जुड़ना, और लोगों के अंदर में एक उत्साह था कि हमें कांग्रेस से जुड़ना है, कांग्रेस क्योंकि राष्ट्रवाद के लिए लड़ रहा है, भारत के लिए लड़ रहा है, ठीक है, और वो भारत की बात वहां तक पहुंचाएगा, ठीक है, ये कारण था। तो यहाँ पे कांग्रेस भी एक कारण बना, ठीक है, कांग्रेस और शिक्षा भी कारण बना, ठीक है, राष्ट्रवाद का। अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन है आपके लिए, question of the video, Congress की स्थापना कब हुई, कौन से डेट को, सन सन क्या था, सन कौन से ईयर में कांग्रेस की स्थापना हुई, आपको वीडियो के कमेंट करके बताना है, देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को पता है कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। अगर मैं छठे क्वेश्चन की, छठे पॉइंट की बात करूं तो चीन के अंदर में राष्ट्रवाद तत्व का विद्यमान थे। चीन के अंदर में पहले से ही राष्ट्रवाद, जो चीन था उसके अंदर में पहले से ही राष्ट्रवाद विद्यमान थे, और चीन की सबसे अच्छी बात क्या थी कि वहां पर लकड़ी के ब्लॉकों को प्रिंटिंग प्रिंटिंग सुविधा सबसे पहले चीन के अंदर में ही आई थी, आपको पता होगा प्रिंटिंग ब्लॉक की सुविधा थी, ठीक है। वहाँ उसके कारण से भी राष्ट्रवाद का वहाँ पे हमें उद्भव देखने के लिए मिल जाता है। चीन के अंदर में पहले से राष्ट्रवाद का उद्भव था, ठीक है, और वहाँ पे प्रिंटिंग ब्लॉक सुविधा थी, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले प्रिंटिंग की सुविधा चीन में ही आई थी। आगे मैं बात करूं, उस प्रिंटिंग से नौकरशाही का उद्भव हुआ, उस प्रिंटिंग ब्लॉक से नौकरशाही का उद्भव हुआ, केंद्रीय स्तर पर एग्जाम कंडक्ट करवाए जाते थे, ठीक है। तो वहां पर लोगों के अंदर में पहले से शिक्षा था तो विज्ञान था, और जागृति के लिए भारत के अंदर में बहुत बाद प्रिंटिंग सुविधा आई थी। उसके बाद क्या होता था, लोगों को छपाई कर करके ना राष्ट्रवाद की चीजें बताई जाती थी, ठीक है, न्यूज़पेपर छपता था, बहुत कम न्यूज़पेपर थे भारत के अंदर में, ठीक है, टेलीविजन सुविधा नहीं थी भारत के अंदर में, तो जो लोगों तक मैसेज होता था ना पहुंचने का, वो बहुत टाइम लगता था, ठीक है। आप अगर पढ़ोगे ना कि किस तरह से मैसेज पहुंचाए जाते थे राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के टाइम पे, तो आप सोचोगे, ठीक है। और चीन के अंदर में क्या था कि ब्लॉकिंग प्रिंटिंग सुविधा थी, तो वो वहाँ पे पहले से ही वो विकसित थे, ठीक है, और वहाँ पे पहले से ही राष्ट्रवाद की भावना थी, तो वो उनके लिए ज़्यादा आसान रहा वहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मैं बात करूँ कि चीन ने कभी भी राष्ट्रीय अल्पसंख्यक को अलग होने का न्योता नहीं दिया, निमंत्रण नहीं दिया, ठीक है। जैसे भारत के अंदर में क्या हुआ कि भारत के अंदर की बात करें या फिर किसी भी बड़े कंट्री की बात करें, तो वहां पे ना वर्गों को दो बांटों में बांट दिया गया, ठीक है। एक वर्ग रह गया जो मतलब जिसका शोषण हुआ, हर कंट्री के अंदर में दो वर्ग होते हैं, ठीक है, मेनली तीन होते हैं पर दो हम लेके चलते हैं। एक वर्ग जो सबसे अमीर वर्ग है, जो हमेशा शोषण में साथ देता है, और दूसरा वर्ग जिसका हमेशा शोषण होता है, जो गरीब कहलाता है। तो जब भी स्वतंत्रता आंदोलन की बात हुई तो उसमें क्या किया गया, जैसे हम अगर सोवियत संघ की स्वतंत्रता की बात करें, जब वहां पे जब वहां पे रूसी क्रांति हुआ था सोवियत संघ के अंदर में, रूस के अंदर में, तो वहां पे क्या हुआ कि जो गरीब वर्ग था उसको अलग करके एक आंदोलन बनाया गया, जिसको स्वतंत्रता आंदोलन के अंदर में गरीब वर्गों ने सारा पार्टिसिपेट किया, ठीक है, और समाजवादी व्यवस्था को लागू करना शुरू किया, जबकि अमीर वर्गों ने उसका साथ नहीं दिया, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट था। पर चीन के अंदर में ये देखा गया कि वहां पे अलग करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि सभी की विचारधारा एक ही जैसी थी और सभी को लेकर साथ में लेकर वो चले, जिसके कारण से बेनिफिट हुआ। भारत के अंदर में भी ये चीजें देखने के लिए नहीं मिली। कहीं जो ज्यादा बड़े बड़े जो वकील थे, जो ज्यादा बड़े बड़े जो अमीर वर्ग था, वो पहले से ही ब्रिटेन को समर्थन दे रहा था, क्योंकि उनको उसके पक्ष में बोलने का मिल रहा था पैसे, ठीक है, जो भी चीजें थी उसके लिए वो मिल रहा था। तो बहुत सारे अमीर वर्ग वो अंग्रेजों के समर्थक थे, उपनिवेशवाद के समर्थक थे, पर गरीब नहीं थे। तो भारत के अंदर में भी कहीं ना कहीं ये कॉन्सेप्ट देखने के लिए मिल जाता है, जिस तरह रसिया के अंदर में देखने के लिए मिला, ठीक है, पर चीन के अंदर में ये चीजें नहीं थी, ठीक है, समझ में आता है जो मैंने कहा था ना कि अभी आप पढ़ोगे चीन के बारे में, यही टॉपिक, ये जो पॉइंट था ना मुझे सबसे अच्छा लगा था पूरे चीन के अंदर में। आगे मैं बात करूं, ठीक है, नौवा पॉइंट के बारे में, तो यहाँ पे जैसे केमितांग करके कम्युनिस्ट पार्टी, चीन मतलब जापान ने पहले क्या किया, चीन पे हमला किया, जो केमितांग उसके प्रमुख थे, ठीक है। केमितांग के हमला करने के बाद क्या होता है कि वहां पे विचारधाराओं की टकराव होने की संभावना रहती है, क्योंकि चीन के अंदर में कम्युनिस्ट विचारधारा था और केमितांग की विचारधारा अलग थी।
पर दोनों हान जो जाति थी, चीन के अंदर में हान जाति पाई जाती है, ठीक है, हान जाति के समर्थक थे, ठीक है, हान जाति की जो सीमाएं थी उसकी समर्थक थे, सीमाओं का विस्तार करने के समर्थक थे, तो उसके कारण से कभी भी मतभेद हुआ ही नहीं। अगर मान लो अमेरिका के अंदर में गए अंग्रेज सब, तो अमेरिका भी पहले मतलब वो दोनों के कल्चर सेम ही थे ऑलमोस्ट, ब्रिटेन वालों के और अमेरिका के कल्चर सेम थे, तो अमेरिका को जब गुलाम बनाया तो अमेरिका पे ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ा, ठीक है। अगर कल्चर डिफरेंस आता है तब वहाँ पे इंपैक्ट पड़ता है। अगर हम भी अंग्रेजी बोलते, ठीक है, और हम भी मिशनरी को सपोर्ट करते, ठीक है, हमारे भी मतलब क्रिश्चियन होते, हमारा कलर सेम होता, ठीक है, तो हमारे ऊपर भी जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, मतलब वो आई थी ब्रिटेन से आए जो गुलाम बनाया हमें 200 सालों तक, हमारे ऊपर इंपैक्ट पड़ता ही नहीं, हमें लगता भाई बहन ही जैसे रह रहे हैं, ठीक है। जहां पर कल्चर अलग आता है वहां पर इसका इंपैक्ट देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं दसवां पॉइंट की बात करूं तो वियतनाम की हम बात करते हैं कि वियतनाम में भाषाओं को लेकर बड़ी मतभेद हुआ, भाषाओं के आधार पर। जैसे चीनी इंपैक्ट वहां पे वियतनाम में बहुत ज्यादा दिखता है, क्योंकि वियतनाम की भाषा में चीनी भाषा का उपयोग देखने के लिए मिलता है, ठीक है, वो भी एक कारण बनता है कि हाँ लोगों के अंदर में जागृति आती है। थाईलैंड के भाषाओं के अंदर में संस्कृत के कई सारे शब्दों का योग देखने के लिए मिलता है कि संस्कृत के शब्द बोले जाते हैं थाईलैंड के अंदर में, ठीक है। इसी तरह से आगे मैं ग्यारहवें पॉइंट की बात करूं तो वर्मा, वार, बर्मा म्यांमार, ठीक है, वहां पे जनजातीय जातीय पहचान के तौर पर मतलब विकसित की गई, जातीय पहचान पर कि भैया ये ये वाली जाति है, ये जाति है, जाति के आधार पर चीजें विकसित हुई और उसके आधार पर आगे वो राष्ट्रवाद की भावना बौद्धिक और सामाजिक स्तर पर उद्भव हुआ, ठीक है, समझ में आता है। बारहवें पॉइंट की मैं बात करूं, ठीक है, यहाँ पे तो बारहवें पॉइंट के अंदर में आता है कि बीसवीं सदी के अंदर में सीमाओं का मतलब सीमाओं के तौर पर जितना आपकी सीमा है उतनी ही आप मतलब उतने दूर में आप मतलब सिंपल सा क्वेश्चन पॉइंट ये है कि जितनी दूर की आपकी सीमा है, टेरिटरी है, ठीक है, सीमा है, राज्य सीमा है, उतने दूर में ही आप राज कर सकते हो। दिल्ली जी केजरीवाल, केजरीवाल का दिल्ली का एक सीमा है कि भैया ये तो दिल्ली केजरीवाल का जो भी रूल रेगुलेशन होगा ना वो उस सीमा के अंदर अंदर ही वर्क करेगा, सीमा के बाहर कहीं भी वर्क नहीं कर सकता, ठीक है। तो सिंपल सा ये कहा देखा गया लोगों के द्वारा कि भाई इस तरह से वो चीज़ें बनाई गई कि हमें सिर्फ इतने दूर में ही फैलाना है। अगर भारत का जो राष्ट्रीय आंदोलन था वो अमेरिका में जाके थोड़ा आंदोलन कर रहे थे, ठीक है, तो ये चीज़ें थी। तो उन्होंने ये पूरा कॉन्सेप्ट रखा, लोगों ने ये चीज़ें सीखने के लिए मिली कि हमें जितना दूर हमारा देश है, हमारा जितना दूर में आज़ादी चाहिए, हमें उसके अंदर में ही अपने चीज़ों को रखना पड़ेगा, जिसके बाद हमें आज़ादी मिलेगी। भारत के अंदर में करना है तो जापान में आप जाके करोगे चीज़ें तो वो उसका इंपैक्ट नहीं देखने के लिए मिलेगा, बट एक ग्लोबली इंपैक्ट जरूर देखने के लिए मिलता था। क्योंकि जब आप सुभाष चंद्र बोस का चीज़ें देखोगे तो उन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड में उनके पार्टिसिपेशन हो दे, सेकेंड वर्ल्ड में पार्टिसिपेशन देखने के लिए मिल जाता है पूरा उनका, ठीक है। और जापान के अंदर में जाना और जर्मनी में जाना, ये सारी चीज़ें उनका देखोगे सुभाष चंद्र बोस का, तो उसका इम्पैक्ट और डर ईस्ट इंडिया कंपनी पे बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, ठीक है। जब क्वीन का शासन भी चलता है तो भी उस पर इम्पैक्ट देखने के लिए मिलता है, ठीक है। यहाँ पे जातीय वर्गीकरण, ठीक है, देखने के लिए मिलता है उन्नीस सौ बासठ के अंदर में चीन वीन के अंदर में, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है, उन्नीस सौ बासठ में चीन के अंदर में जातीय वर्गीकरण का शुरुआत होता है उन्नीस सौ बासठ में, जिसके अंदर में टोटल चार सौ जातियों की पहचान की जाती है, चार सौ समूहों की पहचान की जाती है, और उसमें से पचास जो होते हैं मीजू जो होते हैं, मीजू लोग होते हैं उनकी निकल वो होते हैं, ठीक है, जिसमें से पचास मीजू होते हैं, और सभी को बराबरी का हकदार दिया गया, ठीक है, सभी को बराबरी का हकदार दिया गया। भारत के अंदर में आज तक बराबरी के लिए लड़ाई चली रहा है, ठीक है। कागजी स्तर पे तो देखने के लिए मिलता है, संविधान के अंदर में लिखा हुआ है कि सभी लोग बराबर हैं, पर क्या रियलिटी में हमारे जो ग्रास रूट लेवल पे जो गांव है, विलेज है, वहां पे बराबर है, वो चीज़ें क्वेश्चन वाली मार्क है। मेरे यहाँ पे तो नहीं है, ठीक है, सिंपल सा मेरा आंसर है, मेरे यहाँ पे नहीं है, मेरे घर में नहीं है, ठीक है। कोशिश कर रहे हैं धीरे धीरे बढ़े चीज़ें, धीरे धीरे सुधार हो, और बहुत ज़्यादा सुधार हुआ है, आगे चल के और सुधार होगा, पर अभी तक तो नहीं है, ठीक है। कागजी स्तर पर पूरा है पर गवर्नमेंट की नज़र में, ठीक है, यहाँ पे ये भी देखने के लिए मिल जाता है। तो ये इसका भी एक कारण रहा कि जब सारे लोग एक जैसे ही हैं, सबका एक समान ही है, तो क्या होगा, तो उनकी विचारधारा भी एक रहेगी। भारत के अंदर में क्या था कि कुछ लोग छुआछूत के विरुद्ध लड़ रहे थे, कुछ लोग अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ रहे थे, और जो छोटी जाति थी, जो छुआछूत वाले थे, वो क्या कर रहे थे, अंग्रेज उनका सपोर्ट करते थे। अंग्रेजों के मन में था ही नहीं, अंग्रेज कभी देखे नहीं तो छुआछूत जैसा कुछ होता है, तो अंग्रेज तो सबको इक्वली मान रहे थे, ठीक है, पर भारत के लोग में कमी थी, वो चीज़ें ऐसे करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे ही वो भी थे। तो जो छुआ, जो छोटी जाति थी, जो छोटी, जो अल्पसंख्यक थे, छोटी जाति बोलना बेकार है, अल्पसंख्यक थे या निम्न जो वर्ग था, वो अपनी उत्पत्ति के लिए लड़ रहा था कि भाई मुझे ये चीज़ें चाहिए, पर बाकी जो थे वो स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे। तो वहाँ पे वो भी देखने के लिए मिलता है, जिसके कारण से आप अगर आप गांधी जी को स्टडी करोगे तो वहाँ पे हरिजन समाज को लेकर उन्होंने एक साथ लाने की कोशिश करी, ठीक है। और भी बहुत सारे आंदोलनकारी हुए जो हरिजन समाज से बिलोंग करते थे, और उन्होंने गांधी जी के नेतृत्व में आगे बढ़ा और अपने समाज को साथ में लेकर आया और उस स्वतंत्रता आंदोलन में योगदान दिया, ठीक है। ये भी एक कारण हमें देखने के लिए मिलता है दोस्तों, ठीक है। बौद्धिक वर्ग का उद्भव हुआ औपनिवेशिक पश्चिम अफ्रीका के अंदर में क्या होता है कि औपनिवेशिक बौद्धिक वर्ग का उद्भव होता है अठारह सौ चालीस के अंदर में। जैसे एजुकेशन एजुकेशन देना शुरुआत हुआ तो वहां पे बौद्धिक वर्ग का उद्भव बड़े स्तर पर देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। ये तेरहवां पॉइंट था। चौदहवें पॉइंट की मैं बात करूं दोस्तों तो राष्ट्रवाद के उद्भव के कारण से चर्च मिशनरियों का योगदान बहुत बड़ा माना गया। चर्च जो मिशनरी थे उनका उद्भव राष्ट्रवाद में बहुत ज्यादा योगदान देखा गया, ठीक है। आगे मैं बात करूं तो ईसाई धर्म ने पश्चिमी अफ्रीका में बौद्धिक समुदाय की अत्यधिक प्रभावित किया, ठीक है। ईसाई जो समुदाय था उसने क्या किया, बौद्धिक स्तर पर उनको ईसाई में कन्वर्ट करवाना, ठीक है, धर्म परिवर्तन कराना, अपनी चीजें सिखाना, तो वो भी एक कारण बनता है, ठीक है, बौद्धिक स्तर पर उनको आगे बढ़ाने का। यूरोपीय सभ्य मिशनरी ढांचे को अफ्रीका के अंदर में स्थान दिया गया, ठीक है, ये भी चीजें थी। और आगे मैं बात करूं तो अफ्रीका राष्ट्र राष्ट्रवाद या फिर सांस्कृतिक स्वभागी स्वयं भागीदारी की हिस्सा बना, ठीक है, उसके अंदर में विचारधारा आया, राष्ट्रवाद की विचारधारा धीरे धीरे पनपना शुरू हो जाती है जब बाकी चीज़ें वो देखता है, बाकी कंट्री को देखता है, सीखता है वहां से ये चीज़ें। धर्म के आधार पर राष्ट्रवाद की भावना बहुत ज़्यादा बड़े स्तर पर करती है, चीज़ें ट्रीट करती है। देखो कभी भी ना धर्म की बात आती है, देश की बात आती है, तो वहाँ पे राष्ट्रवाद की भावना ना अपने आप लोगों के अंदर में जन जागृत हो जाता है। एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल ले लो, जब चीन बाइकआउट का पुलवामा अटैक हुआ, ठीक है, जब जहाँ पे चीन के और हमारे सैनिकों में आपस में मुठभेड़ हुई, ठीक है, तो वहाँ पे क्या हुआ कि जो लोग थे, भारत के पूरे लोग थे, उनके अंदर में राष्ट्रवाद की भावना आई, भले ही दो दिन के लिए ही रही हो। वहाँ पे बाइकआउट चीन का शुरुआत हुआ और बहुत सारे चीज़ें चीन की छोड़ दी गई भारतीय लोगों के द्वारा, वापस से अभी स्टार्ट कर दिया, अलग बात है, अब मामला ठंडा हो गया, अब क्या करना, ऐसा लोगों का हमारा स्वभाव है। तो वहाँ पे चीन को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ उसके कारण से, ठीक है। तो ये क्या था, राष्ट्रवाद की भावना के कारण हम ये चीज़ें करते हैं। जब राष्ट्रवाद की भावना किसी कंट्री के अंदर में बड़े स्तर पर हो जाती है ना, तो वो ये सारे कारण करवाता है, ठीक है, समझ में आता है। अब लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं फटाफट, क्योंकि टाइम आपका बहुत ज़्यादा मैंने लिया है, ठीक है, और वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। और हिस्ट्री में कई बार बच्चे बोल रहे होते हैं कि सर आपने वीडियो बहुत लंबे बना देते हो। यार हिस्ट्री मैथ जैसा टॉपिक नहीं है ना कि मैंने बस आपको सॉल्व कर दिया इक्वेशन, जितना बड़ा इक्वेशन था उतना बड़ा वीडियो। हिस्ट्री में तो बस बोलना है, समझाना है, जितना ज़्यादा रहेगा टॉपिक, जितना उलझा हुआ टॉपिक रहेगा उतना टाइम लगेगा। तो ये भी एक कारण रहता है हिस्ट्री थोड़ी लंबी हो जाती है, ठीक है, और बोरिंग बनने का, ठीक है, ऐसे बोरिंग होता नहीं है, बहुत इंटरेस्टिंग होता है अगर सही से पढ़ो तो। तीसरा क्वेश्चन आता है राष्ट्रवादी आंदोलन के अंदर में आर्थिक संदर्भ में चर्चा। अगर आर्थिक संदर्भ की बात करें तो हर उपनिवेशक ने क्या किया, उपनिवेश को आर्थिक आर्थिक स्तर पर दोहन किया उसका, ठीक है, दोहन किया। दोहन किस प्रकार से, उसके सारे आर्थिक संपदा को अपने यहाँ पे ले गया वो डायरेक्टली उठा उठा कर, ठीक है, और वही एक दोहन का कारण बनता है। लोगों के अंदर में खटक रहा था कि यार हमारी चीजें ले गई। अभी कांस फेस्टिवल जो ब्रिटेन के मतलब हो रहा था विदेश में, कांस फेस्टिवल रेड कारपेट, वहां पे एक एक्ट्रेस, यूट्यूबर एक्ट्रेस ने क्या किया, भारत के राजा जो महाराजा पटियाला, पटियाला के जो राजा थे उनके गले का हार उसने पहन कर आई हुई थी। सोचो, अब भारत के महाराजा थे, उनके गले में जो हार था उस एक्ट्रेस ने पहनकर आई हुई थी लड़की, ठीक है। तो अब भारत के जब लोगों ने देखा तो उन्होंने बोला यार ये तो हमारा है, और इतनी बड़ी बात है कि चोरी भी हमसे किया और इतना खुले में पहन के घूम रहे हो तुम, ठीक है। नॉर्मली कॉन्सेप्ट क्या होता है चोरी का, आप अगर चोरी करके लेकर गए हो, जिसका सामान चोरी करे हो उसको तो बिल्कुल नहीं दिखाना, ठीक है, अगर दिखा दिया तो फिर तो भैया लड़ाई होगा ना। पर देखो वो कितने बेईमान लोग हैं, वो हमारे से चोरी करके पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड को दिखा रहे कि देखो हमने ये हार पहना है, कितने हीरे का हार है, और वो कॉन्सेप्ट दिखा रहे कि हमने इसकी खोज करी है, इस तरह के हम बना रहे हैं। अबे बेवकूफ यार, हमने कब का बना रखा था, हमारा चोरी करके ले गए तुम, ठीक है। और वो हमारा चोरी का शान से दिखाते हैं कि हमने ये ले रखा है, हमने हमारे पास है।
ठीक है, वो ये नहीं बोलते हमने चोरी करके लाया, वो कहते हैं हमारा है, ठीक है, सीधा अपना बोलते हैं। तो ये चीज़ें दोस्तों, और ये लोगों के मन में खटकता है, बहुत सारे लोगों के मन में आज भी खटकता है, इवन मेरे भी, कि यार ऐसा क्यों किया तुमने, अगर लेकर गए हो पता चला तो तुम्हें दे दो ना वापस, इतने बड़े आप अपने आप को बताते हो तो उसमें देने में क्या दिक्कत है, ठीक है। और जितने जो बड़े होते हैं ना वही सबसे ज़्यादा बड़े चोर होते हैं। अब आते हैं अपने टॉपिक पे, टॉपिक से थोड़ा भटकना नहीं चाहिए। उपनिवेशिक देशों ने क्या किया, एशिया और अफ्रीका के संपत्ति में लूट को बढ़ावा दिया, ठीक है, और इसके कारण से भी जो राष्ट्रवाद के अंदर में जो आर्थिक संदर्भ था वो इंक्लूड होता चला गया। पूंजीपतियों के खिलाफ, जमींदारियों के खिलाफ में विरोध शुरू हो गया, क्योंकि जो लोग थे उसको ये लग रहा था कि जो लूट को बढ़ावा दिया जा रहा था वो कहीं ना कहीं पूंजीपति का उसमें योगदान है, जमींदारों का योगदान है, क्योंकि जमींदार उन सबको सपोर्ट कर रहे थे, क्योंकि जमींदार को प्रॉफिट होता था। किस तरह से मैं बताता हूं, देखो, राजस्व वसूली में उच्च दर की जरूरत, उच्च दर लगाया गया, ठीक है, और जरूरतें सटकर रेल का निर्माण किया गया। औपनिवेशिक सत्ता को घरेलू अभिजात के साथ में गठबंधन कराया गया, ठीक है। कृषि बाजारों के अनुसार व्यवसायीकरण का आर्थिक दोहन शुरू हुआ, प्रति व्यक्ति आय की आमदनी की कमी हुई, ठीक है। अनेक जो इस तरह के कारण थे वो लोगों के अंदर में खटक रहे थे और उन्होंने देखा कि हमारा ये आर्थिक दोहन हो रहा है, ठीक है, आर्थिक स्तर पे दोहन हो रहा है। अगर किसान को जो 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 नीति चाहिए थी वो नीति लागू करो, पर वो लागू नहीं कर रहे थे, वो अपने बेनिफिट के लिए नील की खेती करवाते थे, ठीक है। अलग अलग तरह तरह की चीजें देख रही थी। जो कर था, जो टैक्स लिया जाता था उसकी दरें को बढ़ा दिया गया, ठीक है। और जो जो जमींदार हुआ करते थे उनके द्वारा ब्याज पे पैसा दिलवाया जाता था, लोगों को अपना गुलाम बनाया जाता था, ठीक है। अलग अलग तरीके से ना दोहन हो रहा था और इनका कहीं ना कहीं जमींदार लोग ये मानते थे, पूंजीपति वर्ग को मानते थे, जमींदारों को मानते थे, जो बड़े अभिजात वर्ग थे उनके खिलाफ वो आंदोलन करना स्टार्ट कर दिया और वहां पे ये आर्थिक संदर्भ आ जाता है राष्ट्रवादी आंदोलन के अंदर में, ठीक है। अफ्रीका के कई सारे देशों के अंदर में घरेलू पूंजीपति वर्ग का विकास हुआ, ठीक है। और इसके साथ में क्या होता है कि वहां पे विघटनकारी भूमिका, मतलब जो औपनिवेशिक शासन की जो कम विघटनकारी भूमिका थी उसका आ जाता है, वहां पे पॉइंट आ जाता है। आर्थिक और राजनीतिक विकास हो सकता था पर वहां पे रोक दिया गया उसको। और पशुओं को लेकर कई तरह की संपत्ति को लेकर वहां पे उन्होंने कानून बनाया अफ्रीका के अंदर में, जिसको लेकर लोगों के अंदर में वो था कि यार पशु को लेकर क्या कानून बनाना, वहां पे भी उन्होंने उसके खिलाफ विद्रोह शुरू हुआ और वहां पे आर्थिक संदर्भ ऐड हो जाता है, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों यूरोप के यूरोप के कई सारे व्यापारिक जो हित थे उसका देखने के लिए मिलता है, जो यूरोप, जैसे यूरोपीय व्यापारी लोग आए, ठीक है, तो अपने व्यापार तो बिजनेस तो कर रहे हैं, यूरोपीय लोग जो थे वो बिजनेस तो कर रहे हैं, पर वहां पे लोगों को ये देखने लगा कि हमारा हित नहीं, असंतोष है, उनके जो कॉन्सेप्ट थे व्यापार का वो हमारे खिलाफ है, ठीक है, तो उसके खिलाफ उन्होंने शुरू किया। अब जैसे वो क्या होता था, ब्रिटेन ने हमसे इंग्लैंड की खेती कर, नील की खेती करवाता था, ठीक है, भारत के अंदर में नील की खेती होती थी और भारत के लोग करते भी थे नील की खेती, पर भारत के लोगों को जब समझ में आया कि ये हमारे खिलाफ है, ये तो हमारे नुकसान कर रहा है, तो उसके खिलाफ उन्होंने बोलना शुरू किया। और चंपारण आंदोलन, ठीक है, उसी तरह का एक आंदोलन के तौर पे पहला आंदोलन देखा जाता है भारत के अंदर में। अगर आपने नहीं पढ़ा चंपारण आंदोलन, पढ़िए, देखिए मजा आएगा, बहुत सारी चीजें आपको जानने के लिए मिलेंगी, ठीक है, समझ में आता है।
उसी के बाद देखोगे तो पूंजीवाद के साथ जुड़े समाज के वर्गों के अंदर में राष्ट्रवाद का उद्भव होना शुरू हुआ, ठीक है। मिस्र और ईरान के शक्तिशाली भूस्वामियों ने राष्ट्रवाद को बढ़ावा देने की भूमिका अदा करी, ठीक है। तुर्की और ईरान के अंदर में विश्व बाजार के अंदर उत्पन्न भूमि भूस्वामियों ने आंदोलन का समर्थन किया, ठीक है। औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए पढ़े लिखे मध्यम वर्ग का भी समर्थन वहां पे मिला और समाजवाद का रुख उन्होंने अपनाया, ठीक है। आगे मैं बात करूं, आर्थिक रूप से परेशान राष्ट्रवादी आंदोलन का वहां से प्रेरित हुआ। आर्थिक रूप से जो भी लोग परेशान थे उन्होंने राष्ट्रवादी आंदोलन को आंदोलन से प्रेरित होते आगे बढ़ने लगे। कई देशों के अंदर में किसान आंदोलन ने राष्ट्रवाद को से प्रेरित होकर बढ़ावा लिया, ठीक है। और यहाँ पे मैं बात करूं, किसानों और आदिवासियों के कई आंदोलन मुख्य धारा के राष्ट्रवादी आंदोलन से अलग रहे, ठीक है। जैसे भारत के अंदर में भी कई जगह पे देखने के लिए मिला, किसानों का आंदोलन राष्ट्रवाद के आंदोलन से अलग था। वहाँ पे राष्ट्रवाद से कोई लेना देना नहीं था, वहाँ पे किसान के मुद्दे थे तो किसान आंदोलन के तौर पे रहा। आदिवासी के आदिवासी मुद्दे थे तो आदिवासी आंदोलन के तौर पे रहा। वहाँ पे राष्ट्रवादी आंदोलन अलग चलता रहा और वो अलग चलता रहा, ठीक है। ये देखने के लिए मिल जाता है। कई देशों के अंदर में आर्थिक राष्ट्रवाद मजबूत था और विस्तृत हो, इसके लिए वहां पे चीजें कर रहे थे। जब भारत के अंदर में देखा जाने लगा कि हमारा चीजें यहाँ से ले जाकर बाहर ब्रिटेन ले जा रहे, तो बोलने वाले बहुत कम लोग ही थे जो बोले इसके खिलाफ में, ठीक है। तो इस तरह से पूरा चैप्टर रहता है दोस्तों। आपको चैप्टर कैसा लगा, ठीक है, ये जो लेसन है ये कैसा लगा आपको, ठीक है, बताइए कमेंट करके, समझ में आया नहीं आया ये बताइएगा, ठीक है। और लास्ट में जो क्वेश्चन ऑफ द वीडियो मैंने बोला था, कांग्रेस की स्थापना कब हुई है, वो सन जरूर कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ठीक है, जिससे मुझे मोटिवेशन हो और हम और भी अच्छे से आपको सर्व कर सकें। Friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.